अगर मैं ये बोलूँ आपको कि ये जलेबियों को बनाने के लिए मैंने ना ही तो मैदा, ना ही दाल, ना ही चीनी और ना ही कोई फर्मेंटेशन कलर कुछ भी यूज़ नहीं किया है तो आप इन जलेबियों को खाने से खुद को रोक नहीं पाएंगे। एक एक जलेबियाँ एकदम फूली फूली क्रिस्पी और एकदम अंदर तक जूसी है। इसे हमने बनाया है आटे और गुड़ से, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी और इतना बनाना आसान है कि कोई भी इसे बना ले। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इन जलेबियों को बनाने के लिए हमने गुड़ का इस्तेमाल किया है। तो सबसे पहले गुड़ की चाशनी बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पर गुड़ लिया है तकरीबन 300 ग्राम। अब इसमें ऐड करेंगे पानी। तो पानी यहाँ पर थ्री बाय फोर कप है। अगर आप एम एल में देखें तो तकरीबन 180 एम एल के करीब है। अगर आप यहाँ पर गुड़ की चाशनी नहीं बनाना चाहते तो आप यहाँ पर चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गुड़ है उसे अच्छे से मेल्ट होने के लिए छोड़ देंगे। चलते हैं बैटर बनाने की तरफ। तो बैटर को बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर नॉर्मल गेहूं का आटा, जिससे हम रोटियां वगैरह डेली बनाते हैं। ये वही गेहूं का आटा है, तकरीबन 1 कप के करीब है और अगर आप वज़न में देखेंगे तो 125 ग्राम है। तो बहुत ही यहाँ पर सिंपल सा मेज़रमेंट है। तो यहाँ पर जो अब हम इसमें ऐड करेंगे इनो, जिससे कि जलेबियाँ हैं एकदम फूली फूली और एकदम क्रिस्पी बनेंगी। तो 1 कप आटे के लिए यहाँ पर आपको एक सैसे इनो का यूज़ करना है। अगर आप यहाँ पर आधा कप आटा लेते हैं तो आप यहाँ पर जो सैसे है वो आप आधा ही डालें। दोनों को थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे पानी। तो जितना आपको यहाँ पर आटा लेना है सेम उतना ही आपको यहाँ पर पानी भी ऐड करना है। तो मैंने यहाँ पर 1 कप के करीब आटा लिया था, तो मैंने 1 कप पानी लिया है। आधा पानी मैंने डाला है और आधा पानी अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। अब आपको यहाँ पर इसे मिक्स करना है, बस इतना ही काम है यहाँ पर आपको। जो इनो का जो बबल होता है झाग, इसे हमें बिल्कुल भी ख़त्म कर देना है। ये हमें अपनी रेसिपी में नहीं चाहिए। तो इसे आपको ख़त्म करने में तकरीबन 2 से 3 मिनट यहाँ पर लग जाएंगे। तो आप यहाँ पर अच्छे से इसे फेंटें, आप चाहें तो विस्कर से फेंटें या फिर आप यहाँ पर चम्मच से भी इसका फेंट सकते हैं। देखिए यहाँ पर काफ़ी सारी बबल हैं, तो यही बबल हमें नहीं चाहिए अपनी रेसिपी में। तो जब तक बबल यहाँ पर ख़त्म ना हो जाए तब तक आपको यहाँ पर इसे मिक्स करना है। यहाँ पर ऑलमोस्ट बबल ख़त्म हो चुका है। चलते हैं हम अपनी चाशनी की तरफ। तो जो यहाँ पर गुड़ है यहाँ पर अच्छे से मेल्ट हो गई है और ये यहाँ पर अच्छे से बॉईल हो रही है। जो चाशनी है एकदम परफेक्ट होनी चाहिए। तो मैं यहाँ पर आपको इसकी कंसिस्टेंसी बता रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा। जो गुड़ है एकदम पतली नहीं होनी चाहिए, हल्की सी चिपचिपी होनी चाहिए, मतलब ऑयली ऑयली सा आपको यहाँ पर लगना चाहिए। गुड़ अगर बहुत ज़्यादा पतली होगी मतलब चाशनी, तो जो जलेबियाँ हैं वो डालते के साथ ही सौगी हो जाएंगी। और गुड़ गाढ़ी होगी तो उसमें जलेबियों में रस नहीं पिएगा। अब देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। आपको यहाँ पर एक तार बिल्कुल भी नहीं चाहिए, लेकिन एकदम चिपचिपी सी चाहिए, बस इतना ही।
फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और जो चाशनी है उसे हम छान लेंगे, क्योंकि गुड़ में काफ़ी सारी इम्प्योरिटीज़ होती है तो इसे हमें छानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और गुड़ को जिस बर्तन में आप रखें, मतलब चाशनी को, वो उसकी अच्छी खासी हाइट होनी चाहिए और उसका सरफेस कम होना चाहिए। इसी तरह के बर्तन में आप रखें तो जो जलेबियाँ हैं वो अच्छे से डूब जाएंगी। देखिए बिना कलर के इसकी कितनी ज़्यादा अच्छी इसकी कलर आई है। तो बस इसे रखते हैं साइड में और जो बैटर है उसे हम दोबारा से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर जो बबल है ऑलमोस्ट यहाँ पर ख़त्म हो चुका है। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ ताकि आपको एक अंदाज़ा सा लग जाए। जब हम इसमें चम्मच डालेंगे ना तो चम्मच के जब आप बैक साइड देखेंगे तो इसमें एक अच्छी खासी कोटिंग होनी चाहिए। देखिए बस एक लेयर की इसमें कोटिंग होनी चाहिए। वैसे मेजरमेंट तो मैंने आपको बताया ही है। अब इसमें डाल देंगे एक टेबल स्पून घी। तो घी डालना यहाँ पर बहुत ज़रूरी है। अगर आप यहाँ पर घी नहीं डालना चाहते तो आप यहाँ पर घी की जगह रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं, लेकिन घी डालिएगा उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अच्छे से इसे फेंट लेंगे तो जो बैटर है वो एकदम यहाँ पर परफेक्ट है, तैयार है। इसे हम डाल लेंगे पाइपिंग बैग में। अगर आपके पास पाइपिंग बैग ना हो तो आप यहाँ पर दूध की जो नॉर्मल थैली होती है, जो दूध का पैकेट होता है, उसमें भी आप उससे भी आप जलेबियाँ बना सकते हैं। आप जितना मोटा पतला आपको चाहिए उस तरह से आप यहाँ पर काट लें। काटते के साथ ही देखिए बैटर एकदम गिरने लगेगा, यही कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। अब जो है जलेबियाँ बनाने के लिए आप पैन का यूज़ करें या किसी चौड़े बर्तन का। और तेल आपको बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, तेल आपको यहाँ पर हाफ इंची तक ही डालना है। और तेल का जो टेम्परेचर वो अच्छा गर्म होना चाहिए। डालते के साथ ही जो जलेबियाँ हैं वो ऊपर आ जानी चाहिए फूल करके, तभी जो है जलेबियाँ एकदम अच्छी सी फूली फूली बन करके तैयार होगी। देखिए जैसे ही मैंने डाला है जलेबियाँ एकदम ऊपर आ गई हैं फूल करके। और जब तेल अच्छा गर्म होगा तो जलेबियों को फ्राई करने में बिल्कुल आपको एक से दो मिनट ही लगेंगे, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अगर आप इसमें कलर वगैरह नहीं ऐड करते हैं तो आप जलेबियाँ देख करके ही समझ जाएंगे कि जलेबियाँ यहाँ पर बिल्कुल तैयार हैं। यहाँ पर ये अच्छी फ्राई हो गई हैं और तुरंत ही आपको इसे चाशनी में डाल देना है। जो चाशनी है वो यहाँ पर हल्का सा वार्म है, बहुत ज़्यादा गर्म या ठंडा नहीं होना चाहिए। देखिए यहाँ पर आप डालते के साथ ही देखिए कैसे एकदम जलेबियाँ दिख रही है, आपको देख करके ही समझ में आ रहा होगा। मैं यहाँ पर बिल्कुल भी वीडियो को कट या फिर कुछ नहीं कर रही हूँ ताकि आप अच्छे से देख करके समझ पाएँ कि ये कितनी ज़्यादा अच्छी बनी है जलेबियाँ। देखिए अब मुझे डालते हुए तकरीबन थर्टी सेकेंड भी नहीं हुए हैं और जलेबियाँ अच्छे से एकदम रस को सोख गई हैं।
दूसरा बैच भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। अब देखिए जैसे ही डाल रही हूँ जलेबियाँ वैसे ही ऊपर आ जा रही हैं फुल करके। और बस आपको राउंड राउंड घुमाना है, बनाने में आपको बिल्कुल भी कोई टेक्निक वगैरह का यूज़ नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है। सिंपली आपको राउंड राउंड कर देना है। जलेबियाँ एकदम फूली फूली अच्छी बन करके तैयार हो जाएंगी, मार्केट से भी ज़्यादा अच्छी। आप बनाएंगे ना तो आपको इतनी ज़्यादा खुशी होगी कि इतनी आसानी से जलेबियाँ बन करके तैयार हो जाएंगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको लगेगा कि ये नहीं बनेगा, ये फेल हो जाएगा, तो पहले आप थोड़ा ही ट्राई कीजिएगा, फिर आप बनाइएगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी जलेबियाँ बनाने में। ऐसे आटा गुड़ वगैरह तो सभी लोगों के घरों में होता ही है, बनाने में बहुत ज़्यादा आपको खर्च भी नहीं है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। मैंने यहाँ पर मतलब सारी नहीं, थोड़ा सा बैटर बचा हुआ ही है, थोड़ा सा यहाँ पर चाशनी भी बचा है। देखिए जलेबियाँ कितनी ज़्यादा परफेक्ट बनी है, कोई बोलेगा ही नहीं कि ये आटे और गुड़ की बनी हुई है। और जो चीनी की जलेबियाँ होती है उससे भी ज़्यादा इसका अच्छा टेस्ट आ रहा है, इसमें एक अच्छी सी सौंधी सी टेस्ट आ रही है गुड़ की। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए जलेबियाँ मुझे डाले हुए थर्टी सेकेंड हुए हैं और जलेबियाँ अच्छे से एकदम रस को सोख गई हैं। तो इसे हम निकाल लेंगे और रख देंगे इसे प्लेट पर। तो मार्केट से भी ज़्यादा अच्छी जलेबियाँ बन करके तैयार होती है। देखिए एक एक जलेबी कितनी ज़्यादा फूली फूली है, आपको देख करके ही समझ में आ रहा होगा, एकदम भारी हो गई हैं। देखिए एकदम शेप भी एकदम परफेक्ट आया है, एकदम एक एक जलेबियाँ फूली है, एकदम अंदर तक रस को पी हुई है। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, एकदम क्रिस्पी है। ऐसा नहीं है कि आटे की है तो आप खाएंगे तो आटे का टेस्ट आएगा, बिल्कुल भी आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये आपने आटे से बनाया है। देखिए कितनी अच्छे से एकदम अंदर तक रस को पी हुई है। कोई कलर वगैरह नहीं डालना है, कुछ भी नहीं डालना है। और एक जलेबी मैं आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ, इसे मैंने फ्लेम मतलब तेल अच्छा गर्म नहीं था और ये जलेबी मैंने डाली थी, तो देखिए चपटी सी बनी है और ये क्रिस्पी भी नहीं है। तो दो तीन बातों का आप ध्यान रखिएगा, जलेबियाँ एकदम परफेक्ट बनेगी। बैटर की कंसिस्टेंसी को आप अच्छे से रखिएगा और जो चाशनी है उसे आप चिपचिपी बनाइएगा और जो जलेबियाँ आप तलिएगा वो तेल अच्छा गर्म होना चाहिए।